Andhra Pradesh के मशहूर Tirupati Balaji मंदिर में तमाम कोशिशों के बावजूद कोरोना का संक्रमण नहीं थम रहा है। इस मंदिर में दर्शन की वजह से अब तक 733 स्टाफ कोरोना की चपेट में आ चुके हैं, जबकि एक पुजारी समेत तीन लोगों की मौत हो चुकी है। लगातार कोरोना मरीजों के सामने आने पर भी मंदिर प्रबंधन का दर्शन पर रोक लगाने का कोई इरादा नहीं है। 8 अगस्त को मंदिर में साढ़े आठ हजार लोगों ने भगवान का दर्शन किया था। Tirupati Balaji का मंदिर लॉकडाउन के 80 दिनों बाद 11 जून को खोला गया था, जिसके बाद से यहां लाखों भक्त दर्शन कर चुके हैं। सिर्फ जुलाई महीने में देश के कोने-कोने से दो लाख अड़तीस हजार लोग भगवान वेंकटेश्वर के दर्शन के लिए पहुंचे थे। शुरू में दर्शन करने वालों की संख्या बारह हजार तय की गई थी, लेकिन अभी हर दिन नौ हजार भक्तों को भगवान के दर्शन की इजाजत है। तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम के कार्यकारी अधिकारी अनिल कुमार सिंघल ने कहा कि जब दर्शन के लिए मंदिर को खोला गया था तब इस फैसले की तारीफ हुई थी, मगर कोरोना के मामले सामने आने के बाद लोगों ने इस फैसले की आलोचना शुरू कर दी कि मंदिर प्रबंधन ने दर्शन का फैसला पैसे कमाने के लिए किया था। सिंघल ने इस आरोप को खारिज करते हुए कहा कि दर्शन से हो रही कमाई का इस्तेमाल कोरोना से बचने के उपायों पर हो रहा है। सिंघल ने कहा कि संक्रमण होने वाले मंदिर स्टाफ में 403 लोग ठीक होकर वापस काम से जुड़ गए हैं और 335 लोगों का अभी भी इलाज चल रहा है। मंदिर प्रबंधन के मुताबिक tirupati में कोरोना संक्रमण बढ़ने के चलते भक्तों की संख्या में कुछ कमी आई थी, लेकिन पिछले तीन दिनों से संख्या बढ़ने लगी है। 8 अगस्त को साढ़े आठ हजार भक्त दर्शन के लिए पहुंचे, जबकि लक्ष्य 9,000 का रखा गया था। देश भर में कोरोना के मामले बढ़ने पर ऐसे लोग दर्शन के लिए नहीं पहुंच पा रहे हैं जिनके इलाके रेड जोन में आ गए हैं। ऐसे लोगों ने बुकिंग पर हजारों रुपए खर्च किए थे। मंदिर प्रबंधन ने कहा है कि बुकिंग का पैसा रिफंड नहीं होगा, क्योंकि रिफंड की सुविधा सिर्फ लॉकडाउन के दौरान ही थी। मंदिर में कोरोना के मामले लगातार आने पर ट्रेड यूनियन सीटू और वर्कर्स यूनाइटेड फ्रंट ने दर्शन रोकने की अपील की थी, लेकिन मंदिर प्रबंधन ने कहा है कि दर्शन नहीं रोका जाएगा। Bureau report, Go News.